जय हिंद। आज है 23 ऑफ जून और इस सेशन में the Hindu editorial का वोकेबलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड। तो फर्स्ट वर्ड है विदर। क्या है? विदर। अगर विदर की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है anything that becomes weaker until it not longer exist और is no longer effective. यानी कि कोई भी चीज़ जो क्या हो, वीकर हो जाए, हो जाए, यानी कि कमज़ोर हो जाए, ठीक है, क्या हो जाए ना, कमज़ोर हो जाए, until it no longer exist, तब तक जब तक कि वो एग्जिस्ट ना करे, और is no longer effective या ज़्यादा इफेक्टिव ना हो, यानी कि असरदार ना हो। तो विदर की अगर सीधी सीधी मीनिंग की बात करें तो निस्तेज हो जाना, क्या हो जाएगा, निस्तेज होना, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, यानी कि कमज़ोर हो जाना, बेकार हो जाना, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, फेड हो सकता है, लैंग्वेज हो सकता है, या फिर श्रीवेल हो सकता है, ड्विंडल हो सकता है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। फेड, लैंग्वेज, श्रीवेल या ड्विंडल, ये सब क्या होंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, फॉल आउट। फॉल आउट की बात करें तो ये एक नाउन है। फॉल आउट क्या है, नाउन है, जिसका मीनिंग होता है the unpleasant result और इफेक्ट्स ऑफ एन एक्शन और इवेंट, यानी कि किसी इवेंट और एक्शन का कैसा रिजल्ट, तो अनप्लेजेंट यानी कि दुखद रिजल्ट। मतलब कोई आप कोई एग्जाम दिए और, और एग्जाम अच्छा नहीं गया, एग्जाम में आप फेल कर गए, तो वो रिजल्ट कैसा हुआ, अनप्लेजेंट हुआ, ठीक है। तो फॉल आउट मतलब सीधा सा बात होता है किसी स्थिति के पूरे परिणाम, क्या है ना, किसी स्थिति के बुरे परिणाम, यानी कि बैड रिजल्ट्स, अनप्लेजेंट रिजल्ट्स। तो फॉल आउट मतलब समझ गए। अगर इसका अब सिनोनिम्स देखते हैं, ठीक है, तो सिनोनिम्स इसका क्या हो सकता है, रिपरक्यूजन हो सकता है, आफ्टरमैथ हो सकता है, कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, या फिर साइड इफेक्ट हो सकता है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। वर्ड क्या है, फॉल आउट, जिसका मतलब होता है कि किसी स्थिति के बुरे परिणाम। जैसे मान लीजिए कि अगर इसका ट्रिक बनाया जाए तो, तो ट्रिक क्या बन सकता है कि स्लिप होकर फॉल होना बारिश के फॉल आउट है। मान लीजिए कि स्लिप हो गया, मतलब आपका पैर स्लिप हो गया और आप गिर गए, तो ये क्या हो गया कि ये बारिश का फॉल आउट हो गया, यानी कि बारिश के बुरे परिणाम हो गया, ठीक है। तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं डेली लाइफ से रिलेट करके। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है मेटल। क्या है, मेटल। मेटल एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the ability and determination to do something successfully despite difficult condition, यानी कि ऐसा एबिलिटी यानी योग्यता और डिटर्मिनेशन, ठीक है, जिस जो क्या हो किसी काम को सक्सेसफुली करने के करे, ठीक है, जिसमें जिससे आप क्या करें, किसी काम को सक्सेसफुली करें, ठीक है, कितने भी डिफिकल्ट कंडीशन में। तो मेटल अगर हिंदी मीनिंग का बात करें तो सूरता हो जाएगा, सूरता या वीरता, मतलब जो मतलब जो सूर होता है, जो वीर होता है, वही क्या करता है कि किसी भी कंडीशन में कितना भी डिफिकल्ट कंडीशन हो उसमें वो सक्सेस पा लेता है, क्योंकि उसके पास एबिलिटी होता है और डिटर्मिनेशन होता है किसी भी चीज़ को करने का, उसमें सक्सेस पाने का। तो मेटल का अगर सिनोनिम्स देखें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, कि करेज हो सकता है, ब्रेवरी हो सकता है, या फिर फोर्टिट्यूड हो सकता है, ग्लैंट्री हो सकता है, या प्लक हो सकता है, ये ग्लैंट्री हो सकता है, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, करेज, ब्रेवरी, फोर्टिट्यूड, गैलेंट्री। एक प्लक भी इसका सिनोनिम्स हो सकता है पी एल यू सी के, ठीक है। तो वो भी आप नोट कर लीजिएगा। वर्ड क्या है? मेटल, जिसका मतलब होता है शूरता, ठीक है। अब देखिए अगर इसका ट्रिक बनाया जाए तो ट्रिक क्या हो सकता है कि जो आयरन मैन है, आयरन मैन तो आप मूवी देखे होंगे, तो आयरन मैन में क्या है, मेटल जैसा मेटल है, मेटल एक वो मेटल एम ई टी एल मतलब क्या होता है धातु, तो उसमें कैसा है मेटल, मेटल जैसा मेटल है, यानी कि धातु जैसा शूरता भरा हुआ है, यानी कि वो बहुत ज़्यादा एबिलिटी है कि कोई भी काम कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं with the help of trick. Trick कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड आर्बिट्रेशन। क्या है आर्बिट्रेशन? लास्ट में वर्ड के आई ओ एन आ रहा है, अगर वर्ड के लास्ट में आई ओ एन आता है तो वो नाउन हो जाता है। नॉर्मली आप इसको याद रखिएगा क्योंकि नाउन का सफिक्स है ये आई ओ एन, ठीक है। तो यहाँ पे आर्बिट्रेशन क्या हो गया, नाउन हो गया। और इसके मीनिंग की बात की जाए तो मीनिंग होगा the official process of setting settling argument, यानी कि आर्गुमेंट को सेटलिंग करने के लिए एक ऑफिशियल प्रोसेस, एक ऑफिशियल प्रक्रिया, ठीक है। तो उसके लिए आर्बिट्रेशन वर्ड यूज होता है। मतलब कोई भी आर्गुमेंट होता है तो उसको सेटल करना जरूरी होता है, अगर सेटल नहीं किया गया तो बात आगे बढ़ेगी, तो इसलिए एक ऑफिशियल प्रोसेस होता है जिसको हम लोग आर्बिट्रेशन बोलते हैं, ठीक है। और जिसका हिंदी मीनिंग मध्यस्थता हो सकता है, मध्यस्थता, ठीक है। क्या हो सकता है? मध्यस्थता। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स मेडिएस, मेडिएशन हो सकता है, कंसिलेशन हो सकता है, सेटलमेंट या फिर नेगोशिएशंस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएगा। मतलब ऑफिशियली क्या होता है, नेगोशिएट कर लेते हैं एक दूसरे से। सपोज दो पार्टी हुआ, दोनों के बीच में कोई आर्गुमेंट हो गया तो दोनों क्या होते हैं, कुछ टाइम बाद वो आपस में सेटलमेंट कर लेते हैं, उसको ही आर्बिट्रेशन बोलते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। देखिए इसका ट्रिक अगर बनाए तो ट्रिक बहुत मजेदार ट्रिक बन सकता है कि अगर जो औरतें होती हैं उनके बीच आर्बिट्रेशन कराना मुश्किल होता है। क्या होता है, औरतों के बीच में आर्बिट्रेशन कराना मुश्किल होता है, तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एमास। एमास एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू कलेक्ट समथिंग, यानी किसी चीज़ को क्या करना, जमा करना, संचित करना, ठीक है। तो हिंदी मीनिंग संचित करना हो जाएगा, कलेक्ट समथिंग किसी चीज़ को जमा करना, जैसे आप पैसा जमा कर रहे हैं, कोई सामान जमा कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको एमास बोल सकते हैं। सिनोनिम्स इसका कलेक्ट हो सकता है या फिर एकुमुलेट हो सकता है, पाइल अप हो सकता है, हॉर्ड या फिर गार्डनर, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे जिसका मतलब होता है संचित करना, किसी चीज़ को जमा करना, ठीक है। तो वर्ड क्या है, एमास, जो एक यहाँ पे वर्ब है और उसका हिंदी मीनिंग संचित करना होता है। जैसे इसका ट्रिक बनाया जाए तो ट्रिक क्या हो सकता है कि कोविड के टाइम में मास्क का एमास अलाउड नहीं था। क्या था, मास्क का एमास। मास मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा भीड़, ठीक है, तो उसका एमास होना यानी कि एक जगह कलेक्ट होना क्या होता, अलाउड नहीं था, ठीक है। तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है मैंडेट। मैंडेट एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the authority to do something. क्या होता है ऐसा, मतलब अथॉरिटी टू do something, कि आपके पास अधिकार है किस कुछ करने का, मैंडेट मतलब, ठीक है।
तो हिंदी मीनिंग अधिकृत हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अधिकृत होना। और सिनोनिम्स की बात करें तो अथॉरिटी, कमांड, ऑर्डर, फिट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है अधिकृत होना, यानी कि आपके पास अधिकार है कुछ करने का, ठीक है। जैसे इसका ट्रिक बनाया जाए तो ट्रिक क्या बन सकता है कि स्कूल में मंडे से यूनिफॉर्म मैंडेट है। क्या है, मंडे से यूनिफॉर्म मैंडेट है, यानी कि आपको मंडे से क्या करना है, स्कूल में यूनिफॉर्म पहन के आना है। जैसे आप कोई फॉर्म वगैरह फिलअप करते हैं तो उसमें देखिए एक बॉक्स होता है जिसके ऊपर स्टार लगा होता है, स्टार मार्क किया गया रहता है, और उसमें ऊपर उसका दिया गया रहता है इंस्ट्रक्शन कि जो स्टार वाले बॉक्स हैं उसको फिल करना मैंडेटरी है, यानी कि जरूरी है। तो मैंडेट, यही मैंडेटरी, मैंडेट से ही बना हुआ है, तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है यूस, यूसर्प। क्या है, यूसर्प एक वर्ब है, ठीक है। यूसर्प एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टेक इलीगली और बाई फोर्स, मतलब किसी चीज़ को क्या करना, इलीगली या बाई फोर्स किसी से हथिया लेना, ठीक है, ले लेना, छीन लेना, जबरदस्ती कब्जा कर लेना किसी चीज़ पे, ठीक है। तो यूसर्प मतलब समझ गया क्या होता है, हथिया लेना या कब्जा कर लेना इलीगली, ठीक है, गैर कानूनी तरीके से किसी चीज़ को हथिया लेना। जैसे देखे होंगे बहुत लोग फोर्सफुली किसी चीज़ को छीन लेते हैं गरीबों से या फिर कमज़ोर से, तो यूसर्प उसके लिए वर्ड यूज करेंगे। कौन सा वर्ड, यूसर्प, ठीक है। इसका सिनोनिम्स देखें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, एक्सप्रोप्रिएट, एक्सप्रो, एक्सप्रोप्रिएट हो सकता है, क्या हो सकता है, एक्सप्रोप्रिएट हो सकता है, या फिर टेक ओवर, सीज, एनेक्स या फिर रेस्ट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। Expropriate, take over, seize, annex या रेस्ट। मीनिंग तो समझ गए, यूसर्प मतलब हथियार लेना, किसी चीज़ पे कब्जा कर लेना जबरदस्ती, गैर कानूनी तरीके से। नेक्स्ट वर्ड है ब्लेटेंट। ब्लेटेंट एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है डन ओपनली एंड अनअसेम्बली, मतलब कोई चीज़ स्पष्ट रूप से करना, खुलम खुला करना, ठीक है, मतलब बिना कोई शर्माए वगैरह, ठीक है, कि कोई काम करना। तो ब्लेटेंट मतलब क्या हो गया कि स्पष्ट रूप से, ये यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया ब्लेटेंट। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स फ्लैग्रेंट, ओबियस या ग्लेरिंग, अनरिप्रेजेंट या फिर सेमलेस, ये सब इसके अनप्रिटेंट या फिर सेमलेस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। वर्ड क्या है, ब्लेटेंट। ब्लेटेंट एक यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया और मीनिंग की बात करें तो स्पष्ट रूप से हो जाएगा, ठीक है। अगर इसका ट्रिक बनाया जाए तो ट्रिक क्या बन सकता है कि बुढ़ापे में बाल्ड होना ब्लेटेंट है। क्या है, बुढ़ापे में बाल्ड होना, यानी कि सर से बाल उड़ जाना क्या है, ब्लेटेंट है, मतलब बहुत लोग का ऐसा हो जाता है। तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं with the help of trick. Next word है फ्रेल्टी। क्या है, फ्रेल्टी। फ्रेल्टी एक नाउन है। क्या है, फ्रेल्टी एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the condition of being weak and delicate, मतलब ऐसा कंडीशन जिसमें क्या होना, वीक होना या डेलिकेट हो जाना, कमजोर होना, ठीक है। तो कमजोरी इसको बोल सकते हैं, उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, कमजोरी, जिसमें आप कमजोर हो रहे हैं उस कंडीशन को कमजोरी ही बोलेंगे। तो उसका वर्ड क्या हो जाएगा, फ्रेलिटी। क्या है, फ्रेलिटी। और इसका सिनोनिम्स देखें तो synonyms debility, weakness, infirmity, deficiency, इनकैपेसिटी या फिर फ्रेगिलिटी, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मीनिंग क्या होता है, कमजोरी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है वेस्टेड। वेस्टेड एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है given to you as a right और रिस्पॉन्सिबिलिटी। मतलब क्या करना कि आपको राइट या रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया, ठीक है, तो उसके लिए वेस्टेड वर्ड यूज करेंगे, जिसका हिंदी मीनिंग होता है निहित होना। क्या होना, निहित होना। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स इसका क्या हो सकता है, तो सैंक्शनड हो सकता है, ऑथराइज्ड, परमिटेड या फिर इम्पावर्ड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। सैंक्शनड, ऑथराइज्ड, परमिटेड या इम्पावर्ड। यानी कि परमिटेड किसको, मतलब आपको अनुमति मिला हुआ है, तो वेस्टेड मतलब given to you as a right और रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब आपको कोई चीज़ एज ए राइट यानी कि आपके एज ए अधिकार या एज ए जिम्मेदारी दिया गया हो, तो उसके लिए वेस्टेड वर्ड यूज करेंगे। तो आप नॉर्मली इसको आप समझ गए होंगे। जैसे आप इसका ट्रिक बनाए तो ट्रिक क्या बन सकता है कि वेस्ट की पावर बाइडेन के पास वेस्टेड है, जो बाइडेन है अमेरिका के प्रेसिडेंट, तो उनके पास वेस्ट की पावर क्या है, वेस्टेड है। तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं with the help of trick.